A very good evening to all of you. My name is Anoop Upadhyay. आज हम सभी लोग एक और पार्ट हिंदू लॉ का एक नया पार्ट, एक नया एक्ट को लेके आया हूं। बिल्कुल यह भी एक यूट्यूब पर नया सेगमेंट है जो आपको करा रहा हूं। हिंदू लॉ में Hindu marriage act, Hindu minority and guardianship act के बाद आज आप सभी का जो क्लास स्टार्ट हो रहा है that is Hindu adoption and maintenance act. तो सबको मैं एक बार क्लास स्टार्ट होने से पहले सभी लोग बता दें क्या मैं परफेक्टली ऑडिबल एंड विजिबल हूं? अगर हूं तो मेरे साथ एक बार सभी लोग कर लीजिए जय हिंद एंड जय भारत। Let's start. देखिए सबसे पहले मैं आज पूरा एडॉप्शन कराऊंगा एक ही क्लास में कि एडॉप्शन के क्या प्रोविजन है। लेकिन दोस्तों ये बात आप याद रखना एक बात कि आज की जो क्लास एडॉप्शन की होने वाली है that is different. Reason is that bare act की लैंग्वेज को चार्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके शॉर्ट एंड स्वीट कैसे मैं आपको सर्व करूंगा, फिर आप खाइएगा। ठीक, चलिए तो पहला टॉपिक आप सभी के सामने है, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे एकदम इजी तरीके से, कोई जीवन में कभी नहीं पढ़ा हो तो भी समझा दूंगा। चलिए, हाँ ओके, सभी को जय हिंद एंड गुड इवनिंग। सो आज हम पढ़ेंगे हिंदू लॉ, जो हमारा ये चार्ट है हर लेक्चर में लेके आ रहा हूं। इसमें हमने सबसे पहले हिंदू मैरिज एक्ट को कवर किया था, फिर उसके बाद स्टूडेंट्स हमने Hindu minority and guardianship act, Hindu अप्राप्तवयता और संरक्षकता अधिनियम 1956 स्टार्ट किया था। देन आज जो बारी आई है वह Hindu adoption and maintenance act 1956 की। यस और नो? Hindu Adoption, एडॉप्शन का मतलब होता है दत्तक और मेंटेनेंस का मतलब होता है भरण पोषण। मेंटेनेंस जब आता है तो सीआरपीसी की याद आ जाती है, मेंटेनेंस इसकी भी याद आ जाती है, और किसी में भी था क्या बताइए जरा? अरे इसमें भी है मेंटेनेंस, और उसको मैंने अभी कराया नहीं है, आप लोग भूलना मत, इसका मेंटेनेंस मैंने नहीं कराया है, तो मैं भी कल की क्लास मेंटेनेंस की इसके पहले इसकी वाली पार्ट 4 आ जाए। यस और नो? अभी मेंटेनेंस ड्यू है आपका। तो चलिए आज हम स्टार्ट कर रहे हैं थर्ड वाला act, Hindu adoption and maintenance act 1956। इसी Hindu adoption and maintenance act को दोस्तों हम लोग कहते हैं हिंदी में हिंदू दत्तक तथा भरण पोषण अधिनियम 1956। अच्छा जी, एक और बात सुनिए, एक बात यह भी है कि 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 क्या है कि ये सिर्फ 1955 है, बाकी सारे के सारे क्या है स्टूडेंट्स 1956, 1956, 1956। ओके, अब चलिए तो इस एक्ट के अंदर जो एक्ट नंबर है वह है 78। क्या कह रहा हूं? एक्ट नंबर जो है वह है 78। ओके, एक्ट नंबर 78 है जिसे अधिनियम संख्या कहते हैं। टोटल धाराएं जितनी है वो कितनी है, 30 है। और टोटल चैप्टर्स की बात करें तो टोटल 4 चैप्टर्स दिए गए हैं। ओके, चलिए, तो 78 नंबर का कानून 1956 में सारे कानून बन गए। 77 कानून के बाद 78वें 78 नंबर का जो कानून है वह है आपका Hindu adoption and maintenance act. अब इसको मैं शॉर्ट में, बहुत भारी नाम है हिंदी में, कोई बात नहीं, ना तो हिंदी ना इंग्लिश, शॉर्ट फॉर्म, इसको मैं एच ए एम ए कहूंगा तो समझ जाइएगा Hindu adoption and maintenance act है ये। क्या कह रहा हूं, Hindu adoption and maintenance act है ये। ओके, अब चलिए आगे की बात मैं कर लेता हूं। अच्छा, प्रियम्बलवा तो भूल ही गए थे भाई। चलिए, प्रियम्बल क्या कहता है दोस्तों इसका, टू अमेंड एंड कोडिफाई। क्या कह रहा हूं, to amend and codify what, संशोधित और संहिताबद्ध करना दो चीजों को, वही एक एडॉप्शन और दूसरा मेंटेनेंस। तो to amend and codify the laws with respect to adoption and maintenance. तो एडॉप्शन और मेंटेनेंस के जो कानून है, विधियां हैं, जो एक्ट्स हैं, जिन पे जो बनी है, इनको अमेंड करना और इनको कोडिफाइड संहिताबद्ध करना इस एक्ट का आपका उद्देश्य है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। रेंज, जब भी मैं कोई एक्ट पढ़ाता हूं तो उसका रेंज जरूर होता है, लेकिन दोस्तों पिछले वाला जो एक्ट पढ़ाया था माइनॉरिटी वाला, उसमें कोई रेंज ही नहीं था क्योंकि चैप्टराइजेशन नहीं था, 13 सेक्शंस ही थे। लेकिन यहां पर 30 सेक्शंस को 4 चैप्टर्स में बांटा गया है और टोटल 30 सेक्शंस में डिवाइड किए गए हैं। तो पहला जो चैप्टर 1 है प्रिलिमिनरी, हर, हर एक्ट का लगभग यही स्टार्टिंग होता है, 1 से लेकर 4 तक प्रिलिमिनरी में आ जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों देखो दो टॉपिक ही तो है, एडॉप्शन एंड maintenance act, तो वही 2 में अडॉप्शन दत्तक, 3 में मेंटेनेंस भरण पोषण, 1 से 4 में प्रिलिमिनरी, 5 से 17 में एडॉप्शन और 18 से 28 में मेंटेनेंस और 29-30 में सेविंग्स एंड रिपील्स। याद हुआ क्या? फटाफट रिकॉल कर लो ना आंख बंद करके। सर पहले में तो प्रिलिमिनरी बताए हैं, दूसरे में एडॉप्शन बताए हैं, तीसरे में मेंटेनेंस और चौथे में तो रिपील हो जाएगा। पहला प्रिलिमिनरी 1 से 4, फिर 5 से 17, फिर 18 से 28, 29 30, खत्म बात, यस और नो। आगे की तरफ चलिए चैप्टर नंबर 1 की शुरुआत करते हैं, 1 से 4, सेक्शन 1 धारा 1 क्या कहता है, short title and extent. Extent की बात तो पूरे भारत पर लागू हो जाएगा, इसमें कोई सोचना नहीं है। शॉर्ट टाइटल अभी बता के आया हूं, Hindu adoption and maintenance act 1956। लेकिन जो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा वो ये वाला आएगा दोस्तों, और आया है आपके प्री में। क्या पूछा गया था, डेट ऑफ असेंट और एनेक्टमेंट, मतलब किसी भी कानून को बनाने का, अधिनियमित करने का डेट क्या है, तो होगा 21 दिसंबर 1953, 56।
ठीक है, 21 दिसंबर 1956 लागू या प्रारंभ हुआ था। अब इसी डेट ऑफ असेंट को, इसी डेट ऑफ एनेक्टमेंट को ही हम डेट ऑफ कमेंसमेंट या लागू या प्रारंभ कहते हैं। याद हो गया सभी को? चाहे जो प्रश्न आए दोस्तों, आंसर एक ही लिख के आना है, 21 दिसंबर 1956। अरे कोई दिक्कत, कोई परेशानी? एक बार थम्स अप करो तो जरा। हाँ जी, जल्दी से। यस, सभी के कमेंट्स देख पा रहा हूं, बहुत बढ़िया। चलिए, तो चैप्टर नंबर वन में प्रिलिमिनरी है जो मैंने आपको बता दिया। सेक्शन नंबर वन आपका कंप्लीट हुआ, बधाई हो। अब बात करेंगे सेक्शन नंबर टू की। जैसा कि बचपन से पढ़ाते आया हूं और हमारा बुढ़ापा आ गया है दोनों जन का, ऐसा है नहीं है? ठीक है, चलिए, सर का बुढ़ापा आ गया है, चलो आप समझ रहे हो ना। हाँ, एप्लीकेशन ऑफ द एक्ट, अधिनियम का लागू होना। यह अधिनियम किस पर लागू होगा? जो हिंदू है उन पर लागू होगा। अरे कौन हिंदू है? वही हिंदू है जिनको सेक्शन टू में डिफाइन किया गया है। तो अगर एग्जाम में प्रश्न आता है हु इज हिंदू, तो ये सेक्शन टू वापस से रिपीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है? जो हमने आज तक पढ़ा वापस से रिपीट। तो वापस से पढ़ाऊं क्या पूरा? शॉर्ट में फटाफट पढ़ा देता हूं। चलिए, एप्लीकेशन ऑफ द एक्ट मतलब यह एक्ट किस पर लागू होगा? यह एक्ट हिंदुओं पर लागू होगा। Who is Hindu? Section two में जाइए। चलिए सेक्शन टू में जाते हैं। फिर से हमने वही चार्ट खोला है, इसे कहते हैं गोल्डन चार्ट। क्या? मैजिकल चार्ट जो हर जगह काम आ रहा है। हु इज हिंदू? हिंदू कौन है? पहला, हिंदू बाय रिलीजियन, धर्मता हिंदू, जो धर्म से हिंदू है, इसका मतलब वह क्या है? वीरशैव लिंगायत फॉलोवर। और फॉलोवर किसका है? फॉलोवर है वो ब्रह्म समाज, आर्य समाज और प्रार्थना समाज का, ठीक है, वो हिंदू है। या फिर जो बुद्धिस्ट है, जैन है, सिख है धर्म से, वो हिंदू है। सी कहता है any other person domiciled in the territory where Hindu adoption and maintenance act extends. Domicile का मतलब होता है अधिवासित, यस और नो? तो एनी अदर पर्सन, कोई अन्य व्यक्ति जो भारत के क्षेत्र में डोमिसाइल्ड है, जहां पर यह एक्ट लागू होता है। तो जहां जहां Hindu adoption and maintenance act, वहां वहां आप हिंदू कहलाएंगे उस एरिया के लोग। लेकिन एक बात और, बट वहां पर hindu adoption maintenance act लागू तो होता है, बट ये लोगों पे वो नहीं लागू होगा। अगर उस एरिया में कोई मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी, जीव मतलब यहूदी लोग रहते हैं, उनके ऊपर, चारों के ऊपर यह एक्ट लागू नहीं होगा। इसी के संबंध में, लेकिन इनका एक्सेप्शन है, क्रिश्चियन, मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी और जीव, इनका भी एक अपवाद है। कोई भी, कोई भी व्यक्ति, पूरे इंडिया कोई भी व्यक्ति जिसके ऊपर हिंदू लॉ लगता हो, कस्टम लगता हो, यूसेज लगता हो, मतलब रूढ़ी और प्रथा लागू होती हो, यस और नो, लागू नहीं होती हो, देन क्या वो हिंदू होंगे? अरे जिनके ऊपर ना तो रूढ़ी ना प्रथा ना हिंदू लॉ लागू होता है वो तो हिंदू हुए ही नहीं, देन नॉट अ हिंदू। बोलो आया क्या समझ में? यस यस यस, जल्दी से बताएं दोस्तों। अब आगे की तरफ मूव ऑन करते हैं। फिर से देखिएगा, एक्सप्लेनेशन को समझाता हूं मैं आप सभी को। इस सेक्शन टू का एक्सप्लेनेशन क्या कह रहा है? ए, अगर चाइल्ड के दोनों पेरेंट्स हिंदू हैं तो बोथ पेरेंट्स आर हिंदू, चाहे लेजिटिमेट चाइल्ड हो चाहे वो इलेजिटिमेट चाइल्ड पैदा हुआ हो, मतलब बच्चा चाहे लेजिटिमेट हो illegitimate doesn't matter, he is a Hindu man, पैदा करने वाले हिंदू, बात खत्म। बी, बी ऑप्शन क्या कहता है दोस्तों, इसको भी देख लो। चाइल्ड जिनमें से one of whose parent is Hindu, तो हम उसका लालन पालन पोषण देखेंगे कि लल्ला का लालन पालन कैसे हुआ है। अगर ललना का जो लालन पोषण है वह हिंदू की तरह हुआ है तो वह बच्चा हिंदू कहलाएगा। यस और नो? बहुत बढ़िया। चलिए सी ऑप्शन, अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो कन्वर्ट रिकन्वर्ट हिंदू में हुआ है तो वह भी हिंदू कहलाएगा। सेक्शन टू का क्लॉज टू कॉन्स्टिट्यूशन को रेफर करता है आर्टिकल 366 के क्लॉज 25 के अंतर्गत। कोई एसटी है और उसके ऊपर Hindu minority and guardianship act not applied होता है, लेकिन आ, मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब्स के ऊपर कभी भी ये अप्लाई नहीं होगा, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन जारी करके निर्देश दे सकता है कि एसटीओ को हिंदू मानकर उनके ऊपर ये एक्ट लागू करवाया जाए। बोलो आया क्या समझ के? और एक्ट लागू हो गया तो हिंदू तो ही है। सेक्शन टू का लास्ट क्लॉज है section two clause three, any person, new student, okay पुराने लेक्चर्स देखिएगा विजय जी, अगर कोई पर्सन हिंदू नहीं है धर्म से तो क्या है? But on such person provisions of Hindu adoption minority act applies. Hindu नहीं है बेचारा, बड़े दुख की बात है, लेकिन अगर वो हिंदू नहीं है उसके ऊपर यह एक्ट लागू होता है तो क्या उसके ऊपर यह लागू होगा एक्ट? यस, अगर वह हिंदू नहीं है, not a Hindu by religion but on such person provisions of this act applies, then he is a Hindu. तो कुल मिला के Hindu adoption and my and Hindu adoption and maintenance act जो है अगर लागू हो गया तो वो हिंदू हो जाएगा दोस्तों। लेकिन इसका अपवाद है मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी, ज्यू। आगे चलिए, दो सेक्शंस को मैंने आपको बहुत अच्छे समझा दिया। सेक्शन टू को मैंने हर एक्ट में समझाया है, अगर आपको सेक्शन टू नहीं समझ में आया तो आप पीछे वाले एक्ट में भी जाके और अच्छे से देख सकते हैं। अच्छा, सेक्शन टू मेरा खत्म हो गया है क्या? नो। सेक्शन टू को अब आप लोग मैं बेयर एक्ट बता देता हूं। ये देखिए, ये कंटेंट लास्ट में डाला हुआ है, इसको भी आपको देखना है।
एक बार फटाफट बेयर एक्ट की लैंग्वेज को ऑब्जर्व करिएगा, पढ़ाऊंगा नहीं बस दिखा रहा हूं चार्ट कि एप्लीकेशन ऑफ द एक्ट, अधिनियम का लागू होना, इस इसी से ही मैंने चार्ट आपको बना के दिया है इतने सारे कंटेंट से, ठीक है। एक्सप्लेनेशन ए बी सी है ना, फिर क्लॉज टू शेड्यूल ट्राइब्स, फिर उसके बाद एक्सप्रेशन क्लॉज थ्री, फिर उसके बाद ये केस लॉस में आपको जो बताने जा रहा हूं के एम मनु वर्सेस चेयरमैन, ये सारे केस लॉस में आपको हिंदू मैरिज एक्ट की पहली क्लास में पढ़ा के आ चुका हूं। यस और नो बताइए जल्दी कमेंट बॉक्स में जिन्होंने भी लेक्चर पहले देखे हैं। तो ये लेक्चर्स मैं ऑलरेडी करा चुका हूं। These are the landmark judgments of section number two, who is Hindu, okay. फिर एक कृष्ण कुमारी का केस है, फिर उसके बाद यज्ञ पुरुषदास वर्सेस मूलदास जी का केस है। तो ये सब आप देख लीजिएगा, ठीक है जी। इसको मैं ऑलरेडी करा चुका हूं दोस्तों, तो आप लोग इसके लिए तो मुझसे नाराज नहीं होंगे कि ये क्यों नहीं कराया सर। अब आइए सेक्शन तीन, कुल मिला के एक्चुअल में एक्ट की शुरुआत यहां से होती है। सेक्शन तीन में भाइयों देखो ऐसा है, तीन डेफिनेशन दे रखी है। क्या कह रहा हूं, सेक्शन तीन में तीन डेफिनेशन दे रखी है। कौन कौन सी तीन डेफिनेशन जरा बताएंगे आप लोग। सेक्शन तीन में एक बार सभी स्टूडेंट से निवेदन है, आप लोग एक बार लेक्चर पूरा अटेंड कर लीजिए, फिर आपकी दुख दुविधाएं और मैं आपके लिए और क्या कर सकता हूं सब सुनूंगा। बट एट द एंड, क्योंकि मेरा जो फ्लो है ना टूट जाएगा। आप अदर सब्जेक्ट्स की बात कर रहे हैं, अरे इस सब्जेक्ट को तो कवर कर लीजिए, फिर लास्ट में रुकिएगा ना, दस मिनट दूंगा मैं आपको, ठीक है। थम्स अप करो इसी बात पे कि हाँ सर तीन से लेकर आप आगे बढ़िए, आधे घंटे पैंतालीस मिनट में लेक्चर फिनिश हो जाएगा, फिर हम उसके बाद टॉकिंग कर लेंगे। डन, थम्स अप कर दीजिए इस बात पे। हाँ जी, सेक्शन तीन जो है वो डेफिनेशंस की बात करता है, जिसे कहते हैं परिभाषाएं। इसी परिभाषाओं में तीन परिभाषाएं दे रखी हैं, ए, बी और सी। लेकिन सी की जो परिभाषा है वो माइनर सब्जेक्ट कॉमन चल रही है। ए में कस्टम एंड यूसेस है, बी में मेंटेनेंस दिया गया है जिसे भरण पोषण कहते हैं, तीन में माइनर का मतलब अप्राप्त व्यय, और इसको रूढ़ी और प्रथा जानते ही हो। अब देखो तीन ए की अगर बात करें दोस्तों, तो आप कितने सालों से पढ़ते हुए आ रहे हो, वही same definition custom and uses पहले भी पढ़ाया था, सुनिए। कस्टम एंड यूसेस क्या होते हैं? कोई भी ऐसा कस्टम या यूसेस जो कि कंटिन्यूअस हो और यूनिफॉर्मली सौ सालों में परिवर्तित नहीं हुआ हो, यूनिफॉर्म तरीके से लॉन्ग टाइम से चलता हुआ आ रहा हो, मतलब कम से कम सौ सालों से, तो वह कस्टम कहलाएगा। अगर आपने देखा है ना, देखा है, मैंने बताया था हिंदू हिंदू मैरिज एक्ट में कि अगर मान लीजिए कहीं पर शादी हो रही है तो वो परात के अंदर वो पता नहीं अंगूठी डाल के वो खुजवाते हैं, वो भी एक कस्टम है। तो कहीं कहीं पर वो कस्टम वैलिड है, कहीं कहीं पर वो कस्टम कहते हैं यार ये कोई काम की चीज नहीं है। अगर आपके यहाँ कंपलसरी है, दादी ने भी वो खोजा था, परदादी ने भी वो खोजा था, आप भी खोजेंगे, यस और नो।
अब चलिए, तो कस्टम ऐसा होना चाहिए जो पुराने जमाने से चलता हो, यूनिफॉर्म हो और कंटिन्यूअस हो। दूसरी बात, दीर्घकाल, निरंतर और एकरूपता की तरह। दूसरी बात, यह निश्चित होना चाहिए, सर्टेन होना चाहिए, अनरीजनेबल नहीं होना चाहिए, मतलब कस्टम रीजनेबल होना चाहिए। रीजनेबल अनरीजनेबल मतलब क्या होता है दोस्तों? ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरे घर में मेरे परदादा ने पांच शादियां करी थी, मैं हिंदू हूं तो क्या हुआ, मेरे फिर दादाजी ने भी पांच करी थी तो मेरे पिताजी ने भी करी है तो मैं भी करूंगा। अरे ये रीजनेबल नहीं है, तुमको डंडा पड़ेगा। नो, तो अनरीजनेबल कस्टम नहीं चलेगा, ऐसा नहीं कुछ भी लाके थोप रहे हो। अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, लोक नीति के विरुद्ध नहीं होना चाहिए। अच्छा, जैसे अनरीजनेबल में आप एक एग्जांपल और दे सकते हैं, कैसे? जैसे कि कस्टम रीजनेबल होना चाहिए, पॉजिटिव सेंस में समझो। जैसे हमारे राजस्थान में क्या होता है, फोर प्लस थ्री चलता है। उत्तर प्रदेश और बिहार में क्या चलता है दोस्तों, यूपी और बिहार में आपके चलते हैं सेवन, मतलब ये भी सेवन हो रहा है, ये भी सेवन हो रहा है। लेकिन यहां पर क्या होता है, जब शादी होती है तो यहां पर लड़का और लड़की मिलके, बॉय एंड गर्ल मतलब ब्राइड ग्रूम और ग्रूम मिलके सात फेरे लेते हैं। लेकिन मतलब चार लड़का या लड़की में से मुझे इतना याद नहीं है, सर बता देंगे आपको, चार बार लड़का घूमेगा और तीन बार लड़की घूमेगी, तो चार प्लस तीन सात, जबकि ऐसा बिल्कुल बिहार में नहीं चलता, लेकिन यहां चल रहा है तो इसे राजस्थान में रीजनेबल मान लिया कि चल रहा है भाई चलो। यूपी बिहार में सात है तो सात ही रखेंगे, जब तक ना हो पूरे फेरे सात, ना ही दुल्हा। आगे बताइए। हाँ जी, लेकिन अगर आपकी फैमिली का कोई मैटर है, फैमिली में कोई प्रथा चलती आ रही है दोस्तों, क्या कह रहा हूं, फैमिली में कोई प्रथा चलती हुई आ रही है पिछले सौ सालों से और रीजनेबल है, ठीक है, डिसकंटिन्यूड नहीं हुआ है, कंटिन्यूअस चलती आ रही है, तो वह भी क्या है, एक कस्टम है। यस और नो, कस्टम एंड यूसेज में आता है। अब देखिए भारी भरकम हमारा मेंटेनेंस, जब कल मेंटेनेंस पढ़ाऊंगा तो उसको भी आपको साथ में समझना है। भरण पोषण के अंतर्गत सभी केसेस में भरण पोषण क्या है, आपको मैं फूड दे रहा हूं। अरे भाई पति पत्नी के लिए क्या करता है, उसके लिए फूड देता है, क्लोथिंग देता है, रेजिडेंस देता है, एजुकेशन दे रहा है, बीए करा देता है, बीए करके पास करा देता है, बीएड करवाता है। पता है कि नहीं पता है? लड़की बीएड हो गई थी, केस आया था, बीएड करवाया लड़के ने, शादी थी, फिर तलाक दे दिया जब उसकी गवर्नमेंट जॉब लग गई। तो ऐसी ऐसी चीजें होती हैं, बचाव रखिए। मेडिकल अटेंडेंस हो गया, ट्रीटमेंट हो गया। जब देखो एक तरीका बताता हूं, आपकी मेहरारू है ना, मतलब वाइफ, उसकी अगर गवर्नमेंट जॉब लग जाए और आपकी नहीं लगे तो सबसे पहले उसके ऊपर घर का पूरा लोन करवा दीजिए कि चालीस साल बढ़ती रहेगी, छोड़ेगी भी नहीं। ये सीक्रेट है, बुरा मत मानना। आइए आगे की बात। In the case of an unmarried daughter, अगर अविवाहित पुत्री है दोस्तों तो क्या होगा, also the reasonable expenses of and incident to her marriage.
अविवाहित पुत्री की दशा में क्या होगा, उसके विवाह के युक्ति युक्त और प्रासंगिक व्यय भी आते हैं। अगर अविवाहित पुत्री घर पर है तो उसके नॉर्मल खर्चे और उसके एक्सपेंसेस जो शादी से जुड़े हुए हैं वह भी मेंटेनेंस की परिभाषा में आएगा। तो भरण पोषण में इस तरह की चीजें आती ही आती हैं। अरे ये क्या हो गया, अच्छा ये माइनर है, ये देखो इतने सारे माइनर लोग हैं, ये हंस रहा है ना, मैं फिर कह रहा हूं ये पढ़ाई नहीं करेगा ना तो फिर ये रोएगा। चलिए अब देखो माइनर क्या होता है, अप्राप्त वय, who has not completed his or her age of 18 years, जिसने अपना उम्र 18 वर्ष से कम, 18 वर्ष कंप्लीट नहीं कर रखा है, वह क्या कहलाएगा, वह माइनर कहलाएगा। ठीक है, बस तो A B C I hope आप सभी ने पढ़ लिया है एंड अच्छे से क्लियर भी कर लिया है। ओके चलिए आगे की बात करता हूं, ध्यान से देखिएगा। सेक्शन 4 आपका वही है जो आज तक आप पढ़ते हुए आए हैं, यस और नो, देख लीजिए। सेक्शन 4 क्या कहता है दोस्तों, ओवरराइडिंग इफेक्ट, अध्यारोही प्रभाव। What I am saying again सुनिएगा, अध्यारोही प्रभाव का मतलब होता है Hindu adoption and maintenance act 1956 के कमेंसमेंट के पहले, पॉइंट टू बी नोटेड, ये सेम है जो पढ़ते आए हो सेक्शन। तो Hindu adoption and maintenance act 1956 के प्रारंभ के पहले का अगर कोई टेक्स्ट, रूल, इंटरप्रिटेशन, निर्वचन है हिंदू लॉ से संबंधित, कस्टम से संबंधित, यूसेज से संबंधित, हिंदू लॉ रूढ़ी और प्रथा से संबंधित, ठीक है, इसके पहले का है, तो वो अब सीज हो जाएगा, वो बोला जाएगा एज पर दिस एक्ट अब काम होगा, वो सीज हो जाएगा। कोई एनी अदर लॉ है तो ये सभी के सभी क्या है, इनकंसिस्टेंट है, असंगत है इस एक्ट से, तो सारे के सारे क्या हो जाएंगे दोस्तों, सीज हो जाएंगे। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? वापस बोलता हूं, वापस बोलता हूं, एक लाइन में सुनना, हाँ एक लाइन में बोलूंगा, एक लाइन में खत्म कर दूंगा। देखो फिर से सुनिएगा। अब देखो हमारा नया एक्ट बन गया है, अब हमारा एक नया एक्ट बन गया है दोस्तों, that is Hindu adoption and maintenance act, right. अब ये, ये कह रहा है भाई साहब कि अगर हिंदू एडॉप्शन 1956 के पहले अगर कोई भी, चाहे रूल हो, रेगुलेशन हो, इंटरप्रिटेशन हो हिंदू लॉ से, यूसेज से और इनसे संबंधित, या फिर कोई अन्य विधि से संबंधित हो इसके पहले, और वह असंगत है इस कानून से, उसको क्या कर दोगे, सीज कर दो, दैट्स इट, बात खत्म। अब बात चलेगी हमारी नई टॉपिक के दोस्तों, देख लीजिए अपने बचपन की फोटो और आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसके क्या आगे का प्रोविजन रहेगा। ओके, तो देखो एडॉप्शन की बात करता हूं, सेक्शन 5 से 17 की बात रहेगी। सेक्शन 5 से 17 में हम क्या पढ़ने वाले हैं, हाँ, सेक्शन पांच से सत्रह। अरे सही इमेज लाया हूं कि नहीं लाया हूं? अंबिका सिंह कह रही अब क्लास स्टार्ट हुई है, साढ़े नौ की क्लास है जी। चैप्टर नंबर टू पढ़ा रहा हूं, वैसे एक से चार तक आपका कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग पढ़ चुके हैं, खुद भी पढ़ सकते हैं। सेक्शन पांच से सत्रह दोस्तों देखो, सेक्शन पांच से सत्रह को मैं पढ़ा रहा हूं आप सभी को। इसमें हम सभी लोग एडॉप्शन का मतलब ये है, एक पेरेंट किसी दूसरे पेरेंट को अपना बच्चा दे रहा है, तुम लो मेरे बच्चे को। अब देखो कैसे, मीनिंग ऑफ एडॉप्शन, दत्तक का अर्थ क्या होगा? तो सबसे पहले समझने वाली बात यह है कि एडॉप्शन का मीनिंग क्या होगा। तो एडॉप्शन एक प्रक्रिया है, एडॉप्शन इज अ प्रोसेस, ये एक प्रक्रिया है whereby a person assumes the parenting, वापस सुनो, whereby a person assumes the parenting of another, a person assumes the parenting of another, मतलब यह एक ऐसा प्रोसेस है एडॉप्शन जिसमें एक व्यक्ति किसी दूसरे के बच्चे का एजम्पशन करता है, बच्चे का खुद ग्रहण करता है, यूजुअली अ चाइल्ड। और हां, अब ऐसा तो होगा नहीं कि मलाइका अरोड़ा की जगह अर्जुन कपूर को गोद लेंगे, है ना? तो यूजुअली एक चाइल्ड का होता है, गेटिंग माय पॉइंट। लेकिन हाँ, एक बच्चे का होता है, लेकिन यूजुअली वर्ड लिख रहा है, दैट मींस क्या मलाइका अरोड़ा अगर चाहें तो अर्जुन कपूर को गोद ले सकती है क्या? मेरा यह प्रश्न है, यस और नो में आंसर दीजिएगा। तो एज डिफरेंस देखा जाएगा, लेकिन अगर कस्टम और यूसेज अलाउ करता है तो गोद ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अगर कस्टम और यूसेज अलाउ करता है, एज डिफरेंस है। अब चलिए हम बाद में पढ़ेंगे एडॉप्शन के प्रोविजंस, फास्ट चलते हैं। तो एडॉप्शन एक ऐसी प्रक्रिया है whereby a person assumes the parenting of another, दूसरी की पेरेंटिंग को एज्यूम्स करता है, a child, usually child from that person's biological और लीगल पेरेंट और पेरेंट्स। बायोलॉजिकल पेरेंट वो पेरेंट होता है जिसने बच्चे को जन्म दिया है, वो माता पिता, उनसे गोद लेना, बस बात खत्म, दैट्स इट। अब देखते हैं गोद कैसे लेंगे, क्या क्या प्रोविजंस है। तो देखो दोस्तों, यहां पर एडॉप्शन को अगर रेगुलेट किया जाएगा तो पांच से लेकर सत्रह तक के प्रोविजंस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। क्या कह रहा हूं मैं? एडॉप्शन के लिए पांच से लेकर सत्रह तक के प्रोविजंस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगर कोई भी व्यक्ति सेक्शन फाइव से लेकर सेवनटीन तक के प्रोविजंस को फॉलो नहीं करता है तो प्री में पूछा गया तो उसका इफेक्ट क्या होगा? सारे के सारे एडॉप्शन वॉइड कहलाएंगे, शून्य कहलाएंगे। ये प्री में आपका आया हुआ प्रश्न है, यस और नो। तो दत्तक चैप्टर टू के पांच से सत्रह द्वारा रेगुलेट होते हैं। अध्याय दो कहता है उपबंधों के अध्याय दो के या प्रावधानों के प्रोविजंस के उल्लंघन में किया गया कोई भी अडॉप्शन क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। चलिए एक अब बहुत प्यारा चार्ट लेके आ रहा हूं, क्या रिपीट करूं दो? हाँ वापस बता दीजिए क्या रिपीट करूं, मैं समझ नहीं पा रहा हूं। क्या वॉइड होगा? ओ हो हो, any adoption made in contravention of provision of chapter two shall be void. Void क्या होगा? वही होगा जो एडॉप्शन होगा, और क्या होगा? यही तो बोला मैंने आपको, मैंने वापस से रिपीट भी किया था वैसे, ध्यान से देख सुनिए। तो कोई भी मामला जो चल रहा है एडॉप्शन का, बिना पांच से सत्रह के प्रावधानों को फॉलो करते हुए आप कर रहे हो तो मामला है गड़बड़, then it will be void. अब देखिए, एक मैं आपके लिए बहुत प्यारा चार्ट लेके आया हूं, लगभग एक घंटा लगा था इसको रफ पेपर में बनाने में, फिर आपको फेयर आउट करवा के और दो तीन घंटे टाइपिस्ट ने दिए हैं इस पे। Requisition of a valid adoption, आज इस चार्ट से मैं आपको बहुत सारे सेक्शंस कवर कराऊंगा। एक बार आप लोग इस चार्ट को ऑब्जर्व करो, मैं पानी पी लेता हूं, फिर उसके बाद मैं कराता हूं। जल्दी से पढ़ लीजिए इस चार्ट को फटाफट। हम्म, इसके पीडीएफ के लिए अगर आप पूछ रहे हैं दोस्तों तो आप मुझे टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, मैं बता देता हूं एक बार। linking laws, ताकि आपको मैं डायरेक्ट पीडीएफ दे सकूं। linking laws अनूप सर पे मुझे आप मैसेज करिए, सिर्फ लिखिएगा हिंदू माइनॉरिटी नहीं, hindu adoption, ये भैया हटना, Hindu adoption and maintenance act, ये एच ए एम ए लिख देना, पीडीएफ आपको मैं भेज दूंगा। ओके दोस्त, चलिए आगे की तरफ चलते हैं। हाँ, अब देखिए इतनी सारी चीजें हैं, लिखना पड़ा। सेक्शन सिक्स कहता है requisitions of a valid adoption. अगर मैं after the class, after the class Rupali Gole, after the ending of class, जैसे मैं घर पहुंच जाऊं, खाना खा लूं, आप मैसेज करके रखिएगा, मैं भेजता रहूंगा। अब सुनिए मेरी बात को, व्हाट आई एम सेइंग, अगर मैं एडॉप्शन करना चाह रहा हूं, ध्यान सुनिएगा, अगर मैं एडॉप्शन करना चाह रहा हूं, किसी बच्चे को अडॉप्ट करना चाह रहा हूं, मेरा मूड हो गया मैं भी एक अडॉप्ट कर लूं यार, तो कर सकता हूं क्या? कर सकता हूं क्या? तो अगर मुझे एक वैलिड एडॉप्शन करना है तो क्या-क्या आवश्यकताएं होंगी? पहला पॉइंट देखिए, person adopting to have capacity and right to take in adoption. जो व्यक्ति एडॉप्शन कर रहा है उसके पास एडॉप्शन का क्या होना चाहिए? राइट और capacity. Hmm, person adopting to have, to have capacity and right to take in adoption. अगर मेरे पास मेरे अधिकार हैं और मेरी कैपेसिटी टू एडॉप्शन है तो मैं एडॉप्ट कर सकता हूं।
पहला बात। अच्छा, एडॉप्शन करने के लिए कौन-कौन कर सकता है? अगर मैं पुरुष हूं तो मैं भी कर सकता हूं, आप अगर एक महिला हैं तो आप भी कर सकती हैं। अगर आप पुरुष हैं तो क्या मेल हैं तो कहां पर एडॉप्शन करेंगे? सेक्शन 7 आपके लिए बना हुआ है। सेक्शन 7 मेल को राइट देता है टू एडॉप्ट अ चाइल्ड। वहीं पर सेक्शन 8 जो है दोस्तों वो आपको राइट देता है एक महिला को टू एडॉप्ट अ चाइल्ड, एक स्त्री को यह देता है और यह एक पुरुष को राइट देता है। याद रह जाएगा, फिर से बोल रहा हूं दोस्तों, ध्यान से सुनिए। सेक्शन 6 में वैलिड एडॉप्शन की क्या-क्या आवश्यकताएं हैं, क्या-क्या अपेक्षाएं हैं, क्या रिक्विजिट्स हैं। उसके बाद सेक्शन 6 से दो सेक्शंस कनेक्टेड हैं, सेक्शन 7 एंड सेक्शन 8। मेरे साथ साथ चलना नहीं, गड़बड़ा जाओगे, उधर भूल जाओ अभी। सेक्शन 6 से दो सेक्शन कनेक्टेड है, 7 और 8। अगर 7 की बात की जाए तो क्या एक मेल एडॉप्शन ले सकता है? हाँ ले सकता है, लेकिन कैसे लेगा? वह मेल साउंड माइंड का। अगर एक आदमी पागल है तो क्या वो बच्चे को एडॉप्ट कर पाएगा? नहीं, कैसे करेगा? हाँ, अभी बच्चे को जो एडॉप्ट कर रहा है वो पागल बनाएगा। एक मेजर क्या एडॉप्ट कर सकता है? यस। तो कोई भी व्यक्ति अगर वो मेजर है, साउंड माइंड का है, कंस, तो वो एडॉप्ट कर सकता है। और अगर शादीशुदा है, जैसे मेरी पत्नी है और मैं उसका पति हूं, तो मैं एक दूसरे की कंसेंट की जरूरत है क्या? यस। मुझे मेरी पत्नी से पूछना पड़ेगा कि क्या हम बाबू को एडॉप्ट कर लें, अगला मुझसे पूछेगी, पूछेगी कि क्या हम बाबू को एडॉप्ट कर लें। मतलब एडॉप्शन कौन कर रहा है डिपेंड्स। अगर पुरुष एडॉप्शन कर रहा है तो महिला से पूछेगा, महिला एडॉप्शन कर रही है तो अपने पति से पूछेगा। कंसेंट ऑफ हस्बैंड और वाइफ लिविंग। अगर मेरी पत्नी जीवित है तब तो मैं पूछूंगा, अगर मान लो मेरी पत्नी मर गई तो क्या मैं किससे पूछूंगा? तब मैं अकेला मालिक। तो कहने का मतलब, चाहे ये, ये एरो ऐसे बनेगा, उल्टा बन गया है, चाहे सेक्शन 7 हो चाहे सेक्शन 8 हो, एडॉप्शन अगर मेल करे चाहे फीमेल करे, कैपेसिटी ये होनी जरूरी है। बोलो समझ में आया क्या? ये कैपेसिटी है। थम्स अप तो करो, अरे थम्स अप करो यार। यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं हुआ पहला पॉइंट? आइए अब दूसरे पॉइंट की बात करते हैं दोस्तों। Capacity of person giving in adoption, दत्तक देने के लिए सक्षम व्यक्ति, to give, capacity of person giving in adoption. मेरा बच्चा है, 8-10 बच्चे हैं, एक बड़ा नालायक था, हमने कहा क्या करें, 7 पालते एक दे देते हैं, होता है कई बार।
हो सकता है। तो मैंने कहा यार सात आठ बच्चे हैं, एक बच्चे को दे देते हैं, एक बच्चे को एडॉप्शन में अब मैं दे रहा हूं, तो मतलब मैं अपने बच्चे को एडॉप्शन में दे रहा हूं, अभी ले रहा था, अभी एडॉप्शन में दे रहा हूं। सुनो अब, तो इसके लिए सात आठ के बाद कौन सा सेक्शन आएगा? नौ, जिसको मैं लेटर ऑन स्टेज पर आपको पढ़ाऊंगा। आइए आगे, third category, person who may be adopted. अच्छा, अभी एक जना एडॉप्शन ले रहा था, फिर एडॉप्शन दे रहा है, लेकिन जिसको एडॉप्ट किया जाएगा उस प्रोडक्ट को क्या कहेंगे? बाबू। तो बाबू कैसा होना चाहिए? Person who may be adopted. जो ये आपस में खेला खेली करेंगे वो कौन करेंगे? देखिए सेक्शन टेन इससे जुड़ा हुआ है, person who may be adopted, व्यक्ति जो दत्तक के लिए जा सकते हैं वह व्यक्ति की क्या कैपेसिटी होनी चाहिए? पहला, जो बच्चे को एडॉप्ट किया जा रहा वह बच्चा हिंदू होना चाहिए, और हां वह अर्जुन कपूर नहीं होना चाहिए। आई मीन टू से वो भी अनमैरिड ही है, नॉट मैरिड होना चाहिए। यस और नो? अब आप चाहें कि मैं अमिताभ बच्चन को अडॉप्ट कर लूं, कर सकते हो? नहीं कर सकते हो, मैरिड है भाई, नॉट मैरिड होना चाहिए, नॉट ऑलरेडी बीन अडॉप्टेड। ऐसा नहीं कि रामू ने अडॉप्ट किया, श्यामू भी कह रहा मैं भी अडॉप्ट करूंगा, तेरा भी बच्चा मेरा भी बच्चा, फिर वो कहेगा मेरे पापा कौन है। तो ऐसी सिचुएशन ना पैदा हो जाए, इसलिए बोला गया नॉट ऑलरेडी बीन अडॉप्टेड, किसी एक ने पहले ही अडॉप्ट नहीं कर रखा हो, फ्रेश अडॉप्शन होना चाहिए, एक ही व्यक्ति अडॉप्ट करेगा, वन चाइल्ड वन अडॉप्शन। आगे देखिए, not completed 15 years of age, उसकी आयु 15 वर्ष पूरी नहीं होनी चाहिए। अगर उसने अपनी आयु 15 वर्ष पूरी कर ली है, मतलब समझो not completed 15 years of age, अगर किसी व्यक्ति ने 15 वर्ष की आयु पूरी कर ली है दोस्तों, तो बताइए क्या वो एडॉप्ट किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता। मतलब वो बच्चा होना चाहिए, जवान को एडॉप्ट करोगे तो दिक्कत हो सकती है फ्यूचर में, समझे बात को, भावनाओं को। तो ये मेरा सेक्शन सात आठ नौ दस की कैटेगरी। ग्यारह में कंप्लायंस ऑफ अदर कंडीशन से हम बाद में पढ़ेंगे सेक्शन इलेवन को भी। तो दस तो पूरा हो गया, सात आठ आपका कंप्लीट हो गया, नौ और ग्यारह को पढ़ेंगे। लेकिन सेक्शन सेवन में मेल एडॉप्शन ले रहा था और सेक्शन एट में फीमेल एडॉप्शन ले रही थी। अब मैं आपको यह बताऊंगा दोस्तों कि सात के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट नोट लगवा रहा हूं, सुनिएगा। सेक्शन सेवन के ऊपर इंपॉर्टेंट नोट क्या है? Section seven, if more than one wife, मान लीजिए, अब मेरे ऊपर एग्जांपल नहीं लेता हूं, मान लीजिए सब लड़कियां ही दिख रही हैं, कोई जेंट्स नहीं है, मान लीजिए सूर्या सर हैं, क्यों ले रहा हूं एग्जांपल, देखो उन्होंने कहा था मेरी चार शादी हो रखी है, तो अब उनका यूज करें वर्डिंग्स का। तो मान लीजिए सूर्या सर है, सूर्या सर की मोर देन वन वाइफ है, one two three four, numbering भी डाल देता हूं, अब बताइए, अब सूर्या सर अगर एडॉप्शन लेना चाह रहे हैं तो क्या पहल की वाली से एडॉप्शन कहेंगे कि यार हम एडॉप्शन कर लें क्या, तीन को नहीं पूछेंगे? नहीं। अगर सूर्या सर एडॉप्शन कर रहे हैं तो अपनी तीनों wife, wife one, wife two, wife three, wife four, चारों से परमिशन लेनी पड़ेगी, दैट्स इट। मतलब if more than one wife, अगर एक व्यक्ति की एक से अधिक पत्नियां हो तो सब पत्नियों की कंसेंट जरूरी है, यस और नो। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन भी है, जरा ध्यान से देखिएगा। अभी तक मैंने आपको क्या बताया, सेक्शन सेवन, एट और छोटा सा नाइन, कौन सा person, capacity of person giving an adoption, इसको मैं अभी पढ़ाऊंगा, उसकी क्या कैपेसिटी होनी चाहिए। इन तीनों में पहले मैं एक्सेप्शन बता दूं तो ताकि जब आगे आप पढ़ोगे तो आपको सहूलियत रहेगी। एक ये भी पॉइंट अभी हाथों हाथ सुन लीजिए, नो आपने भले अभी कंप्लीट नहीं किया बट अभी पढ़ लो। No need to take consent of husband और वाइफ। हस्बैंड और वाइफ, हस्बैंड और वाइफ की कंसेंट की कोई जरूरत नहीं है। कब? अगर किसी ने, पति या पत्नी में से किसी ने भी, मान लीजिए ये चले गए हिमालय पर्वत, यस और नो, संन्यासी बन गए, अब थक गए, चार गलती कर दी हमने, तो चले गए, संसार को ही त्याग दिया इन्होंने। तो क्या यहां पर, ध्यान से सुनिएगा, क्या यहां पर वाइफ अगर एडॉप्शन करे तो हस्बैंड से पूछेगी? No. Point to be noted, point to be noted. अगर यहां पर रिनाउंस द वर्ल्ड हो गया, पति ने संसार त्याग दिया, पत्नी एडॉप्शन कर सकती है बिना पूछे पति से। अगर पति ने हिंदू से मुस्लिम बन गया तो पत्नी एडॉप्शन कर सकती है बिना कंसेंट के। अगर अब ये किसी और पे ले लेते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति, पत्नी अगर पागल हो गई, विकृत चित्त, ये लड़, ये सब पागल हो गई, ये मान लीजिए एक हस्बैंड एक वाइफ है, इसको हटाओ ना भाई, एक हस्बैंड एक वाइफ, ये तो सबके ऊपर लागू होता है। ये हस्बैंड है, ये वाइफ है, ये वाइफ पागल हो गई, क्यों हो गई? क्योंकि पहले इसने इसको पागल किया था, अब खुद की बारी है। तो अब अगर हिंदू, ये जो, जो आपकी वाइफ थी वो पागल हो गई, तो क्या कंसेंट की जरूरत है? नो। तो कुल मिला के no need to take consent of each other if any of them is, is of sound, if is of unsound mind, अगर वो अनसाउंड माइंड के हो गए हो, विकृत चित्त हो गए हो, संसार को त्याग दिया हो, कन्वर्ट कर लिया हो, cease to be Hindu, that's it. अब देखो दोस्तों, ये पूरा चार्ट आपको मैंने सेक्शन सेवन एट अच्छे से बताया, नाइन का एक्सेप्शन बता के टेन मैंने पूरा करा दिया, इलेवन और नाइन बचा हुआ था। अब सेकंड कैटेगरी को थोड़ा अच्छे से डील करते हैं, नाइन नंबर को, ठीक है। Capacity of person giving an adoption, दत्तक देने के लिए सक्षम व्यक्ति। अगर मैं अपने बच्चे को एडॉप्शन में आपको देना चाहता हूं, अगर मैं अपने व्यक्ति, अपने बच्चे को एडॉप्शन में देना चाहता हूं तो क्या करूंगा?
देखेगी तब देखेंगे। आइए सेक्शन नाइन क्या कहता है दोस्तों, कंटिन्यूटी में आइएगा। एडॉप्शन कौन दे सकता है? या तो मैं दे सकता हूं या मेरी पत्नी दे सकती है। एक बार अजय सैनी पूरा करा, कराने दीजिए, तब इसके ऊपर क्वेश्चन करेंगे हम लोग। हाँ, कहां था मैं? सेक्शन नाइन, सेक्शन नाइन कह रहा है giving, giving in adoption, adoption देना सेक्शन नौ में आता है दोस्तों। अरे फ्री ऑफ कॉस्ट है यार, क्या करूंगा चार्ट के पैसे लेके, ये पीडीएफ के पैसे लेके मैं, है बताओ। कहा ना linking मेरा वो अभी टेलीग्राम बताया, उसे भेज देना, भेज दूंगा पीडीएफ। सेक्शन नौ की बात देखो, गिविंग इन एडॉप्शन, क्या फादर एडॉप्शन पर दे सकता है? यस, व्हाई नॉट। माता जी क्या एडॉप्शन में अपने बच्चे को दे सकती है? व्हाई नॉट, कंसेंट लेनी पड़ेगी। तो माता और पिता, फिर से सुन लीजिए, माता और पिता दोनों अपने बच्चे को एडॉप्शन में दे सकते हैं। They have equal right to give in adoption. They have equal right to give child in adoption. दत्तक में पुत्र या पुत्री को दोनों पुत्री को देने का समान अधिकार है। Both the party equal right. Consent of both is required to give their child in adoption. अगर मैं कहूं अपने बच्चे को गोद लेने के लिए दोनों की सहमति आवश्यक है, तो चाहे आप गोद दे रहे हो चाहे आप ले रहे हो, ठीक है, लेने के लिए नहीं देने के लिए भाई, यहां ये गलत है। तो हाँ, तो अपने बच्चे को देने के लिए जरूरी है। अब चलिए, ये गार्जियन कहां से आ गया मम्मी पापा के बीच में? मान लीजिए दोस्तों इनकी डेथ हो गई है, किनकी? इन दोनों की क्या हो गई है? डेथ। अरे इस चार्ट को इतना क्यों खराब कर रहा हूं मैं, सुनो ना यार। अगर इन दोनों की डेथ हो गई है, इन दोनों की ना तो इनके पिताजी रहे ना माताजी रही हैं, तब क्या होगा? ध्यान से सुनिएगा। अगर इन दोनों की, इनकी बारी कब आएगी? अगर मदर और फादर की क्या हो गई है, डेथ हो गई हो, तो आएंगे गार्जियन साहब। तो गार्जियन भी क्या, मतलब मदर फादर नहीं रहे तो गार्जियन उस बच्चे को संभाल रहा है, तो क्या गार्जियन भी अडॉप्शन में दे सकता है? यस। तो सुनिए, गार्जियन भी अडॉप्शन में दे सकता है, लेकिन इस, इसको अपनी इतनी राइट नहीं है, इसको परमिशन लेना पड़ेगा न्यायालय से, कोर्ट से परमिशन लेके। मान लीजिए ये खुद को खाने को मर रहा है, तो कोर्ट में अप्लाई कर सकता है, साहब हम तो खुद मर रहे हैं खाने के लिए, इसको हम क्या रखेंगे बच्चे को, इसको हम किसी और को देना चाह रहे हैं, तो दे सकते हो। तो गार्जियन जो है वह एडॉप्शन में किसी दूसरे को भी दे सकता है और इंपॉर्टेंट टू बी नोटेड खुद को भी एडॉप्शन में दे सकता है। मान लीजिए एक बच्चे का मैं गार्जियन था, फिर उसके मम्मी पापा नहीं रहे, तो मैं ये कोर्ट से परमिशन लेके कह सकता हूं कि इसके पीछे कोई नहीं है, इसका एडॉप्शन मुझे दे दीजिए।
तो एक गार्जियन खुद को भी एडॉप्शन में डिमांड करवा सकता है और किसी दूसरे को भी एडॉप्शन में दे सकता है with the permission of court, न्यायालय की परमिशन लेके। बोलो आया क्या समझ में? तो with the permission of court to any person और टू हिमसेल्फ, अगर इसके दोनों पेरेंट्स, अगर किसी बच्चे के दोनों पेरेंट्स की मृत्यु हो गई हो या फिर रिनाउंस द वर्ल्ड, संसार का त्याग कर दिया गया हो, या फिर ये तो सही कर दिया था अबेंडन्ड, हाँ रिनाउंस द वर्ल्ड कर दिया हो, या फिर उसने अपत्य का त्याग कर दिया हो, मां बाप थे, मां बाप ने अपने बच्चे को ही छोड़ दिया, भाग जाओ यहां से, तो या मां बाप ही पागल हो गए दोनों लड़ लड़ के। Parentage of child is unknown, अगर पेरेंटेज, ये ग्राउंड्स बता रहा हूं दोस्तों, इन ग्राउंड्स पे ही होगा ये मामला गार्जियन वाला। अब आप लिख रहे हो दादा दादी जिंदा है तो क्या होगा, तब थोड़ी नहीं देंगे कोई, है? तब क्यों, तब गार्जियन अपॉइंट क्यों होगा, गार्जियन तो दादा दादी है ना। कौन लिखा था ये? हाँ तुम ही लिखोगी, बहुत अच्छा सीखा। दादा दादी है तो ये क्यों आएगा गार्जियन? पहली बात तो ये, they are capable to manage their child. तो अगर कोई नहीं है, सबकी मृत्यु हो गई है, रिनाउंस द वर्ल्ड हो गया हो, संसार का त्याग कर दिया गया हो, अपत्य का त्याग, बच्चे को ही छोड़ दिया है, पेरेंटेज का पता ही नहीं इसके माँ बाप कौन है, बच्चा मिला है, वो किसमें मिलता है, कूड़ेदान में फेंक देते हैं जो लोग, तो उनका गार्जियन कोई है तो वो इस तरह से डील होगा। तो कहने का मतलब सेक्शन 9 आपका था गिविंग इन एडॉप्शन। कौन सा बच्चा एडॉप्शन में दे सकता है? मदर दे सकते हैं, फादर दे सकते हैं, और साथ में आप सभी को पता होना चाहिए गार्जियन भी एडॉप्शन में दे सकते हैं। चलिए आगे की बात, सेक्शन 11 में अगर आते हैं दोस्तों हम, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है compliance of other conditions for a valid adoption. Section 10 तक मैंने आपको कंप्लीट करा दिया है दोस्तों, आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। सेक्शन 11 को स्टार्ट करने से पहले मैं सेक्शन 10 का एक प्रश्न पूछना चाहता हूं, इसी का ही एक प्रश्न पूछ रहा हूं, जरा सुनिएगा। इसका प्रश्न क्या है, अगर एक बच्चा है वह 15 वर्ष से ज्यादा बड़ा है, एक पर्सन है, अरे गलत बन गया आंख इसकी, एक पर्सन है जो मोर देन 15 इयर्स है, मैंने कहा 15 वर्ष से ज्यादा नहीं होना चाहिए, वो मोर देन 15 इयर्स है। तो अब मुझे बताइए क्या इसका एडॉप्शन किया जा सकता है? Yes, if if custom allows, if custom allows. अगर रूढ़ी और प्रथा अलाउ करता है तो 15 क्या 50 साल का भी हम अडॉप्ट कर लेंगे, बूढ़ा को भी लेके आ जाएंगे घर में। समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? तो अडॉप्ट करने के लिए अलाउ करता करना चाहिए कस्टम। कस्टम कैसे कि हमारे यहाँ पुराने जमाने से ही हम 50 साल का और 40 साल का अडॉप्शन कर लेते हैं तो अडॉप्शन हो जाएगा।
अरे जहां से आप हो वहीं से मैं भी हूं। आगे चलिए, सेक्शन 11 क्या कहता है दोस्तों, ध्यान से देखिए, compliance of other conditions for a valid adoption. अन्य शर्तों के अनुवर्तन में कुछ अदर कंडीशंस हैं, उनको भी आपको क्या करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा। तो compliance of other conditions for a valid adoption. अभी तक तो हमने सारी जनरल कंडीशंस पढ़ ली, क्या कुछ अन्य शर्तें भी होती हैं? यस, अन्य शर्तें भी होती हैं। चलिए पहला, पहला शर्त क्या है, ध्यान से देखिए। हम्म, देखिए कि पहला पॉइंट क्या कह रहा है। Okay, adoption is of a son, इसको एक नंबर करिए दोस्तों। अगर एक पुत्र का आपको एडॉप्शन करना है, ध्यान सुनिएगा, अगर आप एक बेटे का, एक बेटा एडॉप्ट करना चाह रहे हैं, लड़का है वो, तो क्या होगा, adoption, adoption parents must not have, इसको एडॉप्शन की जगह एडॉप्टिव करो, एडॉप्टिव पेरेंट्स, ठीक है, adoptive parents, adoptive parents must not have Hindu son. ध्यान सुनिएगा, बिहार जे के लिए कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ा दीजिए। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट मैंने लगभग 147 सेक्शंस तक ऑलरेडी करा दिया है स्टूडेंट आरपी सिंह। उसके अलावा मैंने फ्री क्लास में, Special Classes में आगे के सेक्शंस भी करा रखे हैं, तो पूरी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आप फ्री में पढ़ सकते हो। Already I had done it, please check on YT. Okay, अब चलिए एडॉप्शन ऑफ अ सन। अगर आप एक लड़के का एडॉप्शन करना चाह रहे हैं तो एडॉप्टिव पेरेंट जो एडॉप्ट कर रहे हैं उन माँ बाप के पास कोई हिंदू पुत्र पहले से नहीं होना चाहिए, तो ही आप सन का एडॉप्शन कर सकते हैं। आपके पास सन्स सन, आपके लड़के का लड़का नहीं होना चाहिए, sons son son grandson नहीं होना चाहिए, great grandson grandson great grandson, अरे पोता पुत्र, जैसे मैं हूं, मेरा पुत्र नहीं होना चाहिए, मेरा, अब दादाजी की तरफ से सोचो, परदादा, परदादा जी का बेटा, बेटे का बेटा, बेटे का बेटा, मतलब तीन पीढ़ी में कोई नहीं होना चाहिए लड़का, ठीक है। Living at the time of adoption, दत्तक के समय जीवित हो, तो अगर कोई इन कैटेगरी में कोई लड़का जीवित नहीं है तो आप एडॉप्शन कर सकते हैं, whether by of legitimate blood relation. हाँ, ये जो बच्चे हैं ये ना तो चाहे वो लेजिटिमेट ब्लड रिलेशन हो या एडॉप्शन से हो, किसी भी माध्यम से ये आपके पास नहीं होने चाहिए, लिविंग नहीं होने चाहिए। अगर आपका लड़का चाहे वो एडॉप्शन से हो, चाहे वो आपका बच्चा किससे हो भाई, दूसरा वाला ब्लड रिलेशन से, चाहे ब्लड रिलेशन से चाहे एडॉप्शन से, दोनों सिचुएशंस में अगर आपके पास पुत्र है तो आप पुत्र का एडॉप्शन नहीं कर सकते। पहला कंडीशन समझ में आया? सेक्शन 11 के अदर कंडीशंस की बात कर रहा हूं। अदर कंडीशंस में से पहला कंडीशन मैंने बता दिया, तो खुद का पुत्र तो नो एडॉप्शन ऑफ पुत्र। आगे चलिए, एग्जाम्पल से समझाऊंगा तब मजा आएगा आपको, ठीक है।
A and B has a son C. A और बी डबल लाइन मतलब पति पत्नी है, आपस में प्यार का संबंध। A and B has a son, इनका एक पुत्र है सी, ये पुत्र है, बेटा है। C has converted to Islam, ये इस्लाम में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, C has converted to Islam. अब बताइए क्या ए और बी अब एडॉप्ट कर सकते हैं क्या? जल्दी बताएं, यस और नो। अरे भाई ए और बी का एक ही पुत्र था सी, उसने इस्लाम धर्म में परिवर्तन कर लिया, कबूल कर लिया, बोलिए जल्दी। तो क्या अब ए और बी एक बेटा दत्तक ले सकते हैं क्या? दत्तक का मतलब होता है, गोद का मतलब होता है दत्तक। सबके आंसर चाहिए मुझे, शर्माया मत करो कोई लोग कि शर्मा रहे हैं सर आंसर कैसे दें, तुमको थोड़ी ना गोद लेना है, ये लोग लेंगे जी। बहुत बढ़िया, ये केस स्टडी बता रहा हूं आपको साथ साथ। चलिए, इतना बड़ा मैंने हाँ बोला है, आंसर हाँ बोला है, yes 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 they can adopt, because जी, जीवित व्यक्ति मर गया है आज, इनकी नजरों में ये बेटा मर गया, अब इनके धर्म का ही नहीं रहा, सीज टू बी हिंदू, तो इनका बेटा बेटा नहीं रहा, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा? यस। आगे बढ़े, चलिए अगला एग्जाम्पल एक और है दोस्तों। A and B has a son C, वापस से ए और बी का एक पुत्र था सी, बट सी जो है वो इलेजिटिमेट है, इलेजिटिमेट बच्चा है। क्या ए और बी एडॉप्ट कर सकते हैं एक बच्चे को? बाद में पता चलता है ये तो हमारा बेटवा ही नहीं है भैया, किसी और का है ये। हम्म। फिर से आपका आंसर है दोस्तों yes they can adopt. Why no, why no? भाई जब इलेजिटिमेट चाइल्ड है, ये वो वाला आप सोच रहे होंगे, देखो इन वो वाला मैटर अलग था, यहां पर एडॉप्शन की बात चल रही है। इलेजिटिमेट है मतलब इसमें से किसी एक का राइट गड़बड़ हो रहा है, मतलब ए का, मान लीजिए ए का बच्चा ही नहीं हो, बी का किसी और से, सी से, डी से संबंध है कोई, अरे हट यार, किसी और से संबंध है, मान लीजिए बी का जेड से, तब ये सी पैदा हुआ, तो ए का बेचारे का राइट नहीं एडॉप्शन का हर्ट हो रहा है। तो कहने का मतलब ऐसे ही लेजिटिमेसी केस में yes he has a right to adopt, yes और नो। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बिल्कुल एक करोड़ रुपए का एग्जाम्पल, अगेन ए और बी, लो शादी करा दिया, इनका एक बेटा है सी। सी जो पैदा हुआ है वॉइड या वॉइडेबल मैरिज से, मैरिज की बात चल रही है। सी का जन्म शून्य या शून्यकरणी विवाह से हुआ था। Can A and B adopt a son? मतलब सी जो बॉन्ड हुआ था आउट ऑफ वॉइड और वॉइडेबल मैरिज, ए और बी का एक सन है सी। सी जो है वॉइड या वॉइडेबल मैरिज से पैदा हुआ था। क्या ए और बी, मतलब ये सी जो है ना, इनकी शादी ही वॉइड है, इन दोनों का विवाह ही वॉइड है भाई, शादी ही शून्य हो गई। अब बताओ क्या ये अडॉप्शन कर सकते हैं? No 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 no. समझो, C was born out of void और वॉइडेबल मैरिज, भले ही वॉइड मैरिज क्यों नहीं है, बट पैदा तो हो गया ना सी, पैदा हो गया है तो संभालो। सुनो मेरी बात, नहीं, दोनों की शादी भले ही वॉइड हुई हो, लेकिन बच्चा तो दोनों का ही है ना भाई, तो इसलिए क्या ए और बी बाद में अडॉप्ट कर सकते हैं? नहीं, एक बेटा पहले से ही सी, अब आप अडॉप्ट नहीं कर सकते हैं, नो। इसका रीजन मैंने दिया है आपको, ध्यान से देखिए इसका रीजन, क्योंकि आपको सोचेंगे यार इसका कारण क्या है, इसका कारण ये है, कारण सुनिए। Section 16 of Hindu marriage act में आप जब जाएँगे, धारा 16 में, child born out of void और voidable marriage will be legitimate child. Very nice Ajay Saini, paramount interest of the child is to be seen. Very good. Answer आप क्या देंगे? सेक्शन 16 में बोला गया है कि चाहे शादी वॉइड हो चाहे शादी वॉइडेबल हो, पैदा होने वाला बच्चा हमेशा डीम्ड टू बी लेजिटिमेट। क्या कह रहा हूं? डीम्ड टू बी लेजिटिमेट, जाके पढ़ लेना। इसलिए बच्चा इलेजिटिमेट नहीं है तो एडॉप्शन नहीं कर सकते। सिर्फ और सिर्फ इलेजिटिमेसी के केस में होता था, बट यहां लेजिटिमेट हो गया। एक और एग्जांपल देखिए, बहुत प्यारा एग्जांपल आया हूं आपके लिए। क्या एग्जांपल है दोस्तों? A and B has a son C. A और बी दोनों को शादी करा दी, इनका बेटा पैदा हुआ है सी, बट ये सी जो है, सी पैदा हुआ है क्या? नहीं, C is a step son. ये ए और बी का सौतेला बेटा है। सौतेला मतलब समझते हो आप? मतलब ये माइनस, ये पत्नी है, ये पति बना देते हैं, ए पति है माइनस पत्नी है। इस पति की एक और डी पत्नी थी पहले से ही, ये मर गई मान लीजिए, तो इसके लिए ये सौतेला बेटा होगा, इसका जो चाइल्ड होगा। मतलब हस्बैंड वाइफ जो है, सेकंड वाइफ आई है, सेकंड वाइफ का जो पहले के रेस्पेक्ट में पहले से एक बच्चा है उसका है पति का, वो उसका सौतेला बेटा कहलाता है। हाँ, तो A and B has a son C, C इसका एक स्टेप सन है।
ए और बी एडॉप्ट अ सन, क्या ए और बी एक सन, एक बेटा को दत्तक ले, ले सकते हैं दोस्तों? पता नहीं कौन याद कर रहा है, बड़ी हिचकी आ रही, रुको भाई। हम्म, हाँ देखिए कितना बड़ा यस है। Yes they can adopt, why not? Reason समझो, रीजन समझो, मुझे पता ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। देखो ए और बी का पहले से पुत्र है, समझो मैं ऐसे बताता हूं। देखो ए और बी की शादी हो गई, A minus A plus B minus, सुनना पति पत्नी है। अब मैं अपने हिसाब से एग्जाम्पल ले रहा हूं, इसकी डेथ हो गई, बट इन दोनों से एक बच्चा सी है, अच्छी बात। अब क्या होता है, ए जो प्लस वाला है इसने दूसरी शादी कर ली, किससे कर ली, डी से। अब बताओ डी के लिए सी कौन है, सौतेला बेटा। अब अगर आप रोक लगाओगे कि ये जो है दोस्तों, क्या कह रहा हूं, अगर आप ये रोक लगाते हो कि एडॉप्शन नहीं कर सकते तो इसके राइट को आप हैम्पर कर रहे हो। इसकी क्या गलती है डी की? डी की क्या गलती है? डी के राइट को आप हैम्पर नहीं कर रहे हो। उस डी का कोई, कोई ब्लड रिलेशन में है क्या बच्चा? नहीं है। इसलिए यहां पर ही बोला गया है दे कैन एडॉप्ट। यस और नो? अरे जल्दी बताओ भाइयों। ओके, अब देखिए अपने अगले पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं। थोड़ा डेप्थ में मैंने ले लिया था आपको समझाने के लिए। Adoption is of a daughter, अगर पुत्री का आप दत्तक कर रहे हैं, अगर आप एडॉप्ट कर रहे हैं तो क्या होगा? देखो can A and B adopt a son, कौन था? अ, अमृता। ए और बी दोनों की बात चल रही है ना, ऐसा तो नहीं है कि ये, ये एडॉप्शन ले लेगी ये एडॉप्शन नहीं लेगा, दोनों के राइट एक दूसरे के लिए हैं। पति पत्नी का संबंध कहते हैं ना, एक सिक्के के दो पहलू होते हैं ये, तो ना तो पति का राइट हैम्पर हो ना पत्नी का हो, तो दोनों राइट को मेंटेन करना जरूरी है एक दूसरे के लिए, इसलिए ऐसा बोला गया। ठीक है, ऐसा नहीं सोचेंगे कि इसका तो रियल है इसका नहीं है। इस सिचुएशन में हम इसके राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए ये डिसीजन लेंगे। अब चलिए क्लॉज, अ, सेक्शन 11 का सेकंड पॉइंट करते हैं। अगर आप एक पुत्री का एडॉप्शन कर रहे हैं तो उस सिचुएशन में क्या होगा, adoptive parents, adoptive parents must not have Hindu daughter. हाँ, अगर मैं एक हिंदू पुत्री का दत्तक गोद लेने जा रहा हूं तो मेरी पहले से कोई हिंदू पुत्री नहीं होनी चाहिए।
सन्स डॉटर, मेरे लड़के की कोई लड़की नहीं होनी चाहिए, यस और no. Living at the time of adoption, दत्तक के समय जीवित नहीं रहनी चाहिए, चाहे वो ब्लड रिलेशन से ही हो चाहे वो एडॉप्शन से हो। बस वही बात, दो सिचुएशंस आ गई, हिंदू डॉटर और सन की डॉटर नहीं होनी चाहिए तो आप एडॉप्शन कर सकते हैं। तीन और चार को एक साथ, सेक्शन इलेवन के तीन और चार को समझिए। Minimum twenty one year of age difference, pre का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मतलब अगर मैं एडॉप्ट कर रहा हूं, ध्यान से सुनो दोस्तों, अगर मैं किसी बच्चे को एडॉप्ट कर रहा हूं तो मेरा जो एज डिफरेंस है, मान लीजिए मैं किसी लड़की को एडॉप्ट करना चाहता हूं, अगर मैं मान लीजिए फिफ्टी ईयर्स का हूं तो उसके मेरे एज के और उसके एज के बीच में इक्कीस साल का अंतर होना चाहिए। मान लीजिए तो कितने साल की होनी चाहिए, मान लीजिए मैं मैं थर्टी ईयर्स का हूं, एक एग्जांपल अगर ले लो, या ट्वेंटी फाइव ईयर्स हूं, तो ट्वेंटी फाइव में से माइनस ट्वेंटी वन कर दीजिए, तो तीन चार तीन साल की बेटी में गोद ले सकता हूं। समझ रहे हैं नहीं समझ रहे हैं? That's it. अगर मान लीजिए कोई चालीस साल का है तो चालीस माइनस ट्वेंटी वन कितना हो जाएगा, उन्नीस। नाइनटीन ईयर की फीमेल चाइल्ड को आप गोद ले सकते हैं अगर कोई फोर्टी ईयर्स का व्यक्ति है तो। ये एग्जाम्पल से बता दिया मैंने, आगे चलो। twenty one year of age of difference, ये प्री में आएगा ही आएगा। If a male wants to adopt a female child, या फिर if a female wants to adopt a male child, वही फीमेल है ना, female wants to adopt a male child, then इस सिचुएशन में क्या होगा, हटा देता हूं पीडीएफ, तुम लोग डाउनलोड करोगे दिन भर यही लिखा रहेगा, मैं तो भूल जाता हूं। आओ, अगर 21 ईयर का एज डिफरेंस का मतलब अगर एक मेल वांट्स करता है, अडॉप्ट करना चाहता है किसी फीमेल को, या फिर फीमेल है वो wants to adopt a male child, then the adoption के लिए मिनिमम एज एज गैप 21 ईयर का होना बहुत जरूरी है। आइए आगे की बात करते हैं। Adoptive person, adoptive person male या फीमेल है, must be 21 year older than the person being adopted. वही बात दूसरी लाइन में दे दिया। आगे चलिए। हम्म <laughs> हाँ भाई, कहीं मेम ना बन जाए। चलिए, साइमल्टेनियस एडॉप्शन क्या होगा? Simultaneous adoption of same child by two or more persons not allowed. दो पापा नहीं हो सकते, दो मम्मी नहीं हो सकती। Actual giving and taking adoption, हाँ ऐसा नहीं कि एडॉप्शन ऐसे नहीं कि रामू आज से तेरा बेटा मेरा, मेरा बेटा तेरा, no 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 no, actual में प्रॉपर तरीके से ऑन डॉक्यूमेंट, ये गया बच्चा, काम खत्म। अच्छा एडॉप्शन दे, मैं ऐसे कर सकता है क्या कोई कि कोई अपनी बेटी का एडॉप्शन में दे रहा है और बदले में पांच लाख रुपए ले रहा है? No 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 no, consideration not allowed. आगे चलिए, actual giving and taking in adoption, नोटिफिकेशन नॉट मी, आपको नोटिफिकेशन ही नहीं आया, बहुत बढ़िया। दत्तक में वस्तुतः लेना और देना। अब चलिए आगे की बात। Child to be adopted must actually be given and taken in adoption. ये जरूरी है कि उसको एक्चुअल में लेना और देना होना चाहिए। अब देखिए आगे की बात, नेचुरल फैमिली में बर्थ अगर होता है, इन केस गिवन और ट्रांसफर टू एडॉप्टेड फैमिली, मतलब यहां पर जो मैं ये बता रहा हूं इसके आगे एक्चुअल गिविंग और टेकिंग का मतलब क्या होता है। यहां पर नेचुरल फैमिली एक होती है दोस्तों, जहां पर उस बच्ची का या बच्चे का जन्म होता है। नेचुरल गिविंग एंड टेकिंग बता रहा हूं क्या होता है, सुनो। एक नेचुरल फैमिली होती है जहां पर उस बच्चे का बर्थ होता है, वो गिवन और ट्रांसफर्स टू एडॉप्टेड फैमिली। एक दूसरा परिवार होता है जिसको एडॉप्टेड फैमिली कहते हैं, उसको ये बच्चे को ट्रांसफर किया जाता है, दिया जाता है। In case of abandoned child और parents, parent, parentage of child not known होना चाहिए। पेरेंटेज अपत्य की जनकता का ज्ञात ना हो, पेरेंटेज है ये आपका, parentage of child is not known. ठीक है, थोड़ा सा गड़बड़ है टाइपिंग में, वापस सुनिएगा। ये मैं आपको बता रहा हूं कि actual giving and taking in adoption में कैसे होता है। यहां पर एक नेचुरल फैमिली होती है जहां पर उस बच्चे का जन्म हुआ है। अगर उस वो जो बच्चा है उसको त्याग दिया गया है, अपत्य को परित्यक्त अबेंडेंट कर दिया गया है, या बच्चे के पेरेंटेज का ही नहीं पता इसके मदर फादर कौन है, where he is brought up, जहां वह पला हो, ठीक है, तो एडॉप्टेड फैमिली को ये चला जाएगा। तो यहां पर मेरी बात यह है कि एक होता है पेरेंटे, एक होता है नेचुरल फैमिली और दूसरा होता है आपका एडॉप्टिव फैमिली। तो मैं कहना यह चाहता हूं एडॉप्टेड और पेरेंटेज में एक डिफरेंस होता है जो मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया कि नेचुरल फैमिली वह फैमिली होती है, वापस प्लीज रिपीट सुन लो, सिंपल सी लैंग्वेज में सुनना। एक तो नेचुरल फैमिली हो गई जहां पर बच्चे का जन्म होता है, दूसरी वह फैमिली होती है दोस्तों जहां पर वह बच्चा एडॉप्शन में दिया जाता है। तो नेचुरल फैमिली से यहां क्यों ट्रांसफर किया जाएगा, क्यों गिवन और ट्रांसफर होगा? अगर वह बच्चा अबेंडेंट चाइल्ड है या वह बच्चे का पेरेंटेज पता नहीं है कि where he is brought up, उसका लालन पालन पोषण कहां हुआ ये नहीं पता है, तो उस नेचुरल फैमिली से एडॉप्टेड फैमिली में जो ट्रांसफर होता है उसे उस परिवार को एडॉप्टेड फैमिली कहते हैं। बस, तो मैं ये समझा रहा हूं कि एक नेचुरल फैमिली क्या होती है, एक एडॉप्टिव फैमिली क्या होती है। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। क्लियर, यस और नो? जल्दी से बताएं दोस्तों, क्या आप सभी को क्लियर?
हाँ जी, जल्दी जल्दी बताओ तब मैं आगे बढ़ सकता हूं। कंफर्म, जल्दी जल्दी करते हैं। यस, बहुत बढ़िया। मैं यही बता रहा हूं बस कि एक नेचुरल फैमिली होती है, एक अडॉप्टेड फैमिली। नेचुरल फैमिली भी ये सिचुएशन हो जाए तो वो एडॉप्शन में दिया जाता है, वो एडॉप्टिव फैमिली हो जाती है। आगे चलिए, कुछ केसेस को समझा रहा हूं मैं, उसको समझिए। एक केस है L S Kothari versus S R Kumar 1961 supreme court का। हाँ, एक केस है L S Kothari versus S R Kumar का। दूसरा केस है जोगेंद्र मांझी वर्सेस ये आपका बलि, बलियार सिंह का 2007 का उड़ीसा का केस है। Ceremony of giving and taking child is essential for the valid adoption. Simple सी बात है, अगर कोई सेरेमनी की आवश्यकता होती है कि बच्चे को एडॉप्शन में देने के लिए ये प्रक्रिया की जाती है, ये सेरेमनी है, ये कर्मकांड है, ये समारोह करने हैं, तो आपको करने पड़ेंगे। ऐसी बात इस केस में कही गई थी। यस और नो, दोनों केसेस में, L S Kothari versus S R Kumar 1961 supreme court में भी, जोगेंद्र मांझी के केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने बोला था अगर कोई सेरेमनी की आवश्यकता है तो वह सेरेमनी बिल्कुल आपको निभानी पड़ेगी। प्री में ये पूछा हुआ भी आपका क्वेश्चन है। अब देखिए एक और प्री में यहीं से प्रश्न आया था, वेरी इंपॉर्टेंट करिएगा इसको। दत्त होमम, दत्त होमम को क्या करना जरूरी है दोस्तों? तो देखिए, it is a ceremony relating to sacrifice of burning of clarified butter. आप लोग समझते हैं जो हवन होता है उसमें वो घी भी जो दिया जाता है, तो घी जलाने की आहुति का समारोह दत्त होमम कहलाता है। आपके देखना बेरक में रहेगा वर्ड दत्त होमम। तो जो आहुति देते हैं हम सभी लोग, उसमें घी जो ऐसे आप लोग वाला देखो ना, स्वाहा, वही वाला, तो जी घी जलाने की आहुति का समारोह दत्त होमम कहलाता है। Now it it shall not be essential to the validity. लेकिन पहले ये कंपलसरी था, पहले ये कंपलसरी था दोस्तों, लेकिन आज के टाइम ये कंपलसरी नहीं है। Now not compulsory for validation. तो दत्त होम अब जरूरी है क्या? बिल्कुल जरूरी नहीं है। अगला नोट लिखिएगा एक आप सभी लोग, अ हिंदू विमेन, एक हिंदू महिला अगर वो अनमैरिड है, यहां से देखिएगा, अगर एक हिंदू विमेन अनमैरिड है, विडो विधवा है, अनमैरिड है हिंदू वुमेन, या फिर मैरिड है, विवाहित अविवाहित है, विधवा है, तलाकशुदा है, डिवोर्स्ड है, या whose marriage has been dissolved, उसकी शादी का विघटन हो गया है, अनचेस्ट वुमेन, अपवित्र महिला है अगर वो, अपवित्र महिला है अगर वो, मान लीजिए उसके सेक्सुअल रिलेशन किसी और के साथ है, हैज कैपेसिटी टू एडॉप्ट। प्री का one of the best example, one of the best question यहीं से आएगा दोस्तों। बार बार प्री में पूछता है कि एक हिंदू महिला है और वो अनचेस्ट है, तो क्या वो एडॉप्शन कर सकती है? बताओ जरा। अरे बोलो ना भाई। अगर एक हिंदू महिला है, उसका सेक्सुअल रिलेशन किसी और के साथ चल रहा है, तो वो अपवित्र है मान लीजिए, तो क्या वह अनचेस्ट वुमेन एडॉप्ट कर सकती है? यस, व्हाई नॉट। अगर वो तलाकशुदा है तो क्या एडॉप्ट कर सकती है? यस। सारी सिचुएशंस मैंने आपको बता दी, इन चारों सिचुएशंस में वो एडॉप्शन 1 2 3 4 5 वो एडॉप्शन कर सकती है। तो कोई भी प्रश्न आ जाए, yes he, yes she can adopt. एक केस आया था सीताबाई वर्सेस रामचंद्र 1970 सुप्रीम कोर्ट का। A child adopted by the widow will be deemed to be a child not only of the widow but also the deceased husband of the widow. ये भी एक बहुत अच्छी बात बोली कि अगर मान लीजिए एक चाइल्ड है, ठीक है, एक चाइल्ड है वो विडो का, विधवा का है और उसके हस्बैंड की डेथ हो गई है, तो क्या उस विधवा का ही बच्चा माना जाएगा? नो। विधवा द्वारा दत्तक लिया गया पुत्र केवल उसका ही पुत्र नहीं होगा बल्कि विधवा के मृतक पति का भी होगा। मतलब मान लीजिए ए और बी ये दो हस्बैंड वाइफ थे, ठीक है, ये हस्बैंड और वाइफ थे, ए की अगर डेथ हो गई तो ये कौन, ये क्या कहलाएगी? विधवा, विडो कहलाएगी। अगर इसने कोई अडॉप्शन किया है फ्यूचर में तो ये एडॉप्ट, एडॉप्शन किया हुआ बच्चा, एडॉप्शन में जो चाइल्ड होगा वो दोनों का होगा, ए का भी और बी का भी। ऐसा नहीं कह सकते सिर्फ बी का चाइल्ड है। एक और केस था, हम्म, अगर एक केस आपके पास है किशोरी लाल वर्सेस चलती बाई 1959 सुप्रीम कोर्ट का, the adoption is to be proved as a fact, adoption को तथ्य के रूप में आप कर सकते हैं, and the burden is on the person who assert so, और बर्डन उसके, उसके ऊपर होगा जो ये हाँ भरता है। एग्जाम्पल देखिएगा, एक हिंदू, क्या हो गया भाई, हाँ, एक हिंदू मेल है जो 28 साल का है, a Hindu male 28 years of age adopted, adopts a child, adopts a child, female child of 13 years of age. देखो, जो भी आपको क्लास अदर सब्जेक्ट की बात हो लास्ट में करते हैं, सारे सब्जेक्ट्स की बात हम लास्ट में कर लेंगे, प्लीज अभी आप फोकस करिए लेक्चर पर। एक हिंदू फीमेल, अ, मेल है, पुरुष है जो 28 वर्ष का है दोस्तों। फिर इसके बाद दूसरी बात इसमें यह आई है, A Hindu male, Hindu male है, ये 28 वर्ष का है, एडॉप्ट्स अ फीमेल चाइल्ड, इसने फीमेल चाइल्ड को एडॉप्ट किया है, वो 13 इयर्स की है। द एडॉप्शन इज वॉइड और वॉइडेबल। आंसर दीजिए जल्दी से कि यह एडॉप्शन वॉइड होगा कि वॉइडेबल होगा। हम्म, बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत अच्छा लगा नितिन, वेरी नाइस। बिल्कुल, this is totally void because the age difference is needed is 21 year. अब 15 साल वाला देख के कंफ्यूज मत हो जाना, वो अलग चीज है, या एज डिफरेंस 21 साल होना चाहिए, इसलिए नहीं कर सकते। आइए अगला पॉइंट चलते हैं। एडॉप्शन की बात अब आगे की तरफ मूव ऑन हो रही है दोस्तों। हम्म, adoption can never be cancelled by, क्या एडॉप्शन कैंसल्ड किया जा सकता है? दत्तक कभी भी रद्द नहीं किया जा सकता। वंस एडॉप्शन ऑलवेज एडॉप्शन। देखिए, एडॉप्टिव फादर गोद लेने वाला, ये जो होते हैं एडॉप्टिव मदर, ये दोनों कौन है? गोद लेने वाले, चाहे वो फादर हो या मदर हो। एनी अदर पर्सन, या मदर और फादर के अलावा कोई अन्य व्यक्ति हो, नेचुरल पेरेंट्स या प्राकृतिक माता पिता बायोलॉजिकल पेरेंट्स हो, and the adopted child cannot renounce his or her status as such and return to the family of, uh, of his birth. बहुत सिंपल बा-, सी बात कह रहा है, एक लाइन में सुन लीजिए। अगर मैंने किसी पेरेंट्स का एडॉप्शन किया है, एक बार मैंने बच्चे को एडॉप्ट कर लिया, तो मैं क्या अपने पूरे जीवन काल में उसे वापस कह सकता हूं मैंने गलती कर दी, तू तेरा बेटा वापस ले जा, ये तेरा बेटा तो दारूडिया निकल गया, बेवड़ा निकल गया? नो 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 नो। एक बार once adoption is always adoption, ये टैगलाइन हमेशा याद रखना। यू कैन नॉट रिनाउंस, ध्यान से सुनिए, the adopted child can not renounce his और her status as such and return to the family of birth. मान लीजिए मुझे, मुझे मेरे मम्मी पापा ने एडॉप्शन में दे दिया, अब मैं कहीं एडॉप्शन था, मुझे पता चला जब मैं 25 साल का हुआ कि अरे मेरे तो ये एडॉप्टेड चाइल्ड है, मेरे रियल मम्मी पापा तो दूसरे हैं, हैं? तब क्या करूंगा? तब मैं कहूंगा इनको छोड़ता हूं, मैं तो मेरे रियल मम्मी पापा के पास जाता हूं। नो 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 नो, बच्चा ऐसा नहीं कर सकता। चलिए, और न देखो, ना तो ये गोद लेने वाले बच्चे को दे सकते हैं, ना ही जो बच्चा गोद लिया गया है वो ये डिसीजन ले सकता है कि मैं कहां रहूंगा, उसे एडॉप्टिव फैमिली के पास ही रहना पड़ेगा। समझ गए कि नहीं समझ गए सभी लोग? ना तो गोद लेने वाला रिटर्न कर सकता है, या जो गोद लिया गया प्रोडक्ट है, बच्चा है, वो ये ब-, बड़ा होकर डिसीजन लेगा, नहीं ये तो एडॉप्टेड चाइल्ड है, वो नेचुरल चाइल्ड है, वहां जाता हूं। No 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 no, can never be cancelled. आगे चलिए, एक केस और है, Sandhya versus union of India.
Husband and wife, I have one question, husband and wife, ठीक है, but wife is died, husband wants to adoption of a girl child, he can take adoption और not, he can take adoption और नॉट। अच्छा क्वेश्चन है कि मेल और फीमेल की बात चल रही है, तो मेल अगर अकेला है तो क्या किसी बच्ची का एडॉप्शन कर सकता है? आप लोग भी इसका आंसर दीजिए। राजवर्धन जी का अच्छा प्रश्न है, फिर हम लोग आगे डील करेंगे। चलिए, Sandhya versus union of India, आप सभी स्टूडेंट्स भी रिप्लाई करिए इनका जब तक। बॉम्बे का केस था, इसमें क्या कहा गया? The Bombay High Court has held that the provisions section 11 subsection 1 2 are not violative of article 14 and 21 of constitution, as it was contended that it discriminated between parents with any number of children of the same sex and parents prevalent from taking any child of same sex in adoption. बहुत अच्छी बात इसने बोली कि ये यार आपने जो 11 का क्लॉज 1 है, 11 का क्लॉज 2 है, ध्यान सुनिएगा, 11 का क्लॉज 1 और 11 का क्लॉज 2 है, इसमें बोला यार लड़का है तो लड़के को एडॉप्शन नहीं ले सकते, लड़की है तो लड़की को एडॉप्शन में नहीं ले सकते। क्या ये आर्टिकल 14 का उल्लंघन नहीं है? I have right to of equality, चाहे लड़के को मैं एडॉप्शन में लूं चाहे लड़की को, मेरा राइट है। No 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 no, this is not against. इसने इस केस में साफ साफ बोला कि भैया ये नॉट वायलेटिव आर्टिकल चौ-, 14 और 21 है। गेटिंग माय पॉइंट? ये आपका डिसीजन आया था इसमें। अब सेक्शन 12 की बात अगर करते हैं तो सेक्शन 12 में इफेक्ट ऑफ एडॉप्शन की बात बोली गई है कि एडॉप्शन का क्या प्रभाव रहेगा। तो ये मेरे अभी तक के एडॉप्शन के पॉइंट्स थे। आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गए होंगे और अच्छे से आपको समझ में आ भी गया होगा। यस और नो? कोई दिक्कत हो यहां तक आप लोग पूछ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। जब तक मैं देख लेता हूं कोई नोट्स आपका छूटा तो नहीं है। Please give me a minute. Hmm, चलिए, संध्या वाला भी केस हो गया, इफेक्ट ऑफ एडॉप्शन, ठीक है। इफेक्ट ऑफ एडॉप्शन में मैं आपको एक पॉइंट बता देता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ताकि वो आपका छूटे नहीं। देखो, इफेक्ट ऑफ एडॉप्शन 12C, हाँ thank you Nayak ji. Effect of adoption में मैं एक चीज आपको बता देता हूं, दत्तक के परिणाम में क्या है। सेक्शन 12 का क्लॉज सी क्या कहता है, ध्यान से इसमें सुनना। अगर कोई चाइल्ड नेचुरल फैमिली से एडॉप्टिव फैमिली में जाता है, ठीक है, कोई एक चाइल्ड है, बच्चा है, वो एडॉप्टिव फैमिली से कहां जाता है, नेचुरल फैमिली से एडॉप्टिव फैमिली में जा रहा है, जहां जन्म लिया वहां नहीं, अब एडॉप्टिव फैमिली में है, तो वहां जो इंटरेस्ट ऑलरेडी लोगों में वेस्टेड है वह डाइवेस्ट नहीं होंगे।
डॉक्ट्रिन ऑफ रिलेशन बैक आ रहा है धीरे धीरे, पॉइंट टू बी नोटेड। ध्यान से सुनो मैं क्या कह रहा हूं। अगर कोई चाइल्ड नेचुरल फैमिली से एडॉप्टेड फैमिली में जाता है तो वहां जो इंटरेस्ट ऑलरेडी लोगों में वेस्टेड है वह डाइवेस्ट नहीं होगा। मतलब एक बच्चा अनएडॉप्टेड फैमिली में ऐसे कदम रख के वहां के लोगों के राइट्स को हिला नहीं सकता। यस, अनडिवाइडेड इंटरेस्ट। सुनना, इस लाइन को नहीं समझे कोई बात नहीं, हाँ हाँ सब बता रहा हूं, कोई बात नहीं, इस लाइन को नहीं समझे अब समझेंगे। आइए एग्जाम्पल देखो, in a family husband wife and daughter are there. एक परिवार है जहां पर पिताजी हैं, माताजी हैं और उनकी पुत्री है, तीन जने रहते हैं। हस्बैंड की मृत्यु हो गई, अब कौन बचा? हस्बैंड की मृत्यु हो गई, वाइफ और डॉटर बचे। Now property of husband is vested in his wife and daughter equally. समझो बात को, एक परिवार है जहां पे पति पत्नी और उनकी एक बेटी रहती है। मैं ये कह रहा हूं वहां पर हस्बैंड की डेथ हो गई तो बचा कौन? बचे कौन? पत्नी और उनकी पुत्री इक्वली, और उनके पास प्रॉपर्टी वेस्ट करके fifty, fifty percentage to widow wife को चला गया, फिफ्टी परसेंट टू डॉटर को चला गया। यस और नो? अब देखो आगे क्या हुआ। सब्सिक्वेंटली, ध्यान से सुनो मैं क्या कह रहा हूं। मान लीजिए हस्बैंड वाइफ है, मान लीजिए ए और बी प्लस और माइनस पति पत्नी है, इनका एक डॉटर है डी, ठीक है, ये पुत्री है। अगर मान लीजिए इनकी डेथ हो गई, पति की डेथ हो गई, तो जो प्रॉपर्टी है वो किसमें बटेगी? प्रॉपर्टी जो है दोस्तों डेथ के बाद वह बी और डी में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, है ना। अब बाद में क्या होता है, एक लड़का एक्स है, a boy X is adopted in the family, Hindi में तो बता रहा हूं। सब्सिक्वेंटली मतलब क्या होता है, बाद में। बाद में क्या होता है, इनके परिवार में एक लड़की थी और एक माताजी थी, इन्होंने सोचा यार एक लड़के को भी अडॉप्ट कर लिया जाए, पुत्री है हमारी, एक पुत्र ले लें। X is adopted in the family. Now X, यहां पर क्या हुआ, इस फैमिली में, इस पूरी फैमिली में एक्स की एंट्री होती है। यह एक्स आ गया, एंट्री कर ली इसने। एंट्री कैसे किया, एडॉप्शन के फॉर्म में। परिवार में एक्स आया है हीरो बन के। X adopted son cannot divest the interest vested in the widow or daughter, that is 50%. यहां पर एक्स की एंट्री की वजह से जो प्रॉपर्टी 50-50 बट रही थी, इसमें no effect, there is no effect, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा एक्स की एंट्री से।
ध्यान से सुनना क्या कह रहा हूं मैं, एक्स की एंट्री की वजह से बी और डी में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। आगे देखिए, X can not say to distribute property in three parts. X claim नहीं कर सकता, अरे तू एडॉप्टिव चाइल्ड है बेटा, तू कैसे वन थर्ड की डिमांड कर सकता है, क्योंकि जो ये प्रॉपर्टी है ये ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट हो गई है, ऑलरेडी तेरे आने से पहले ही डाइवेस्ट हो गई है भाई, तो तू हमारे अधिकारों को छीनने के लिए आया है क्या? बताओ पहले, जो प्रॉपर्टी पहले से ही बट गई है तो क्या ये आके हमारे अधिकारों को खाएगा? नहीं खाएगा भाई, तू एडॉप्टिव चाइल्ड है, तू बाद में आया है। अब देखो आगे की बात, इसी के संदर्भ में एक हम डॉक्ट्रिन आज पढ़ने वाले हैं, very important doctrine pre plus mains purpose से, प्री प्लस मेंस पर्पस से, doctrine of relation back theory. हालांकि मैंने ये थ्योरी बहुत डीप में आपको नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन सुन लीजिएगा। भूतकाल से संबंध का सिद्धांत, the doctrine of relation back in adoption is the concept of old Hindu law. जो डॉक्ट्रिन ऑफ रिलेशन बैक है ना, ये ओल्ड हिंदू लॉ से संबंधित ये कॉन्सेप्ट है दोस्तों, which has now been abolished by the section 12। Section 12 के द्वारा इस, इस थ्योरी को क्या कर दिया गया है, एबॉलिश्ड, खत्म कर दिया गया है of Hindu adoption and maintenance act 1956। Getting my point? तो कहने का मतलब क्या हुआ कि Hindu adoption and maintenance act ने डॉक्ट्रिन ऑफ रिलेशन बैक को अब खत्म कर दिया है। लेकिन एक लास्ट लाइन और सुन लीजिएगा जाते जाते कि डॉक्ट्रिन ऑफ रिलेशन बैक है क्या, ये आपके मन में एक प्रश्न आ रहा होगा। वैसे मैंने प्लस कोर्स में बहुत अच्छे से बताया है इसको, चार्ट वाइज भी समझाया था कि पहले क्या होता था पता है दोस्तों, कि अगर बेटा मर गया तो मां के पास प्रॉपर्टी जाती थी। पहले जमाने में मां का कोई रोल ही नहीं होता था एडॉप्शन में, female has no right of adoption. तब क्या होता था दोस्तों, जैसे मान लीजिए पति की मृत्यु हो गई, तो पति की पहले, पहले की बात बता रहा हूं, ओल्ड हिंदू लॉ में, ओल्ड हिंदू लॉ, पति और पत्नी है, अगर पति की डेथ हो गई, मृत्यु हो गई, तो यहां पर जो प्रॉपर्टी है दोस्तों, वो प्रॉपर्टी कभी भी पत्नी के पास नहीं जाती थी। यह प्रॉपर्टी पति जो था इसके, इसके ब्रदर मान लीजिए एक्स और वाई है, ये एक्स और वाई कौन है, ब्रदर्स, इनके पास चली जाई, जाती थी। ये प्रॉपर्टी कभी भी इनके पास नहीं जाती थी। तो ये जो कॉन्सेप्ट है डॉक्ट्रिन ऑफ रिलेशन बैक, ये बताता है कि कभी भी अगर पति की मृत्यु हो जाए तो प्रॉपर्टी उनके भाइयों में बटेगी, क्या ये अब वैलिड है? नो। सेक्शन 12 के आने के बाद से इसको हटा दिया गया है, इसको खत्म कर दिया गया है। नाउ फीमेल्स, अरे 2005 के आने के बाद महिलाओं के पास कितने राइट आ गए दोस्त? तो अब क्या फीमेल के पास पूरे राइट हैं? ये भाइयों को तो यूं कहेंगे ए भैया आगे चलो, सारे, सारी प्रॉपर्टीज पत्नी की है। ओके, आई होप मैं आप सभी को इस एक्ट में एडॉप्शन के सारे पॉइंट्स को लगभग मैंने डिस्कस किया है एंड आई होप आप सभी को समझ में भी आया होगा दोस्तों। एंड uh, अब आगे की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। linking laws Anoop सर के नाम से टेलीग्राम चैनल है, अपने क्वेश्चंस वहां भेजिए, आपको आंसर्स भी मिलेंगे। एंड uh, जाते जाते बहुत रेत, लेट नाइट हो गई है दोस्तों, अब मैं भी जाऊं खाना खा लूं। लिंकाथोन आपका स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी थर्ड ट्वेंटी फोर से। अभी मैं आपको रोज एक बज के तीस मिनट पर, ध्यान से सुनिएगा, एक बज के तीस मिनट पर स्पेशल क्लास ले रहा हूं, जहां पे बिहार के लिए फोकस्ड मैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के टेस्ट कंडक्ट करा चुका हूं। आगे एसआरए के टेस्ट होने वाले हैं। एसआरए के अलावा Indian contract act, negotiable instrument act, Hindu law, sale of goods act, yes no, companies act आपका चल रहा है, पार्टनरशिप एक्ट चल रहा है, इन सभी के लेक्चर्स आपको मिलने वाले हैं। एज वेल एज यूट्यूब पर भी ये पूरा सेशन आ रहा है जो आपके लिए डेडिकेटेड रहेगा। Unacademy गोल को भी आप देख सकते हैं दोस्तों, यस और नो। और साथ में आपको मैं बता देना चाहता हूं कि डेढ़ बजे बारह पंद्रह पर सूर्या सर की क्लास रहती है, बारह पंद्रह से एक पंद्रह जीके आप प्रिपेयर करिए। जीके के बाद पंद्रह मिनट का रेस्ट, फ्री क्लास की बात कर रहा हूं, फिर उसके बाद डेढ़ से ढाई, ठीक है। तो मुझे कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही बात है, अभी होना है दोस्त। Unacademy goal, price rises soon, save up to forty percent. आप जो कुछ भी अब लिखना चाहते हैं ना लिखिए, मैं सबका जवाब दूंगा। Thank you Amrita Rani ji. Yes, आप 40% Judiciary Subscriptions पे ले सकते हैं। टारगेट Judiciary आपका 22 से 26, LINKING कोड यूज करके। हाँ जी, देखो ब्रांड Anoop Upadhyay का कमाल <laughs> 200 के तो मैं लेके आ चुका हूं, है ना। सिर्फ मैं ऐसा कहूं क्या नहीं, हमारी पूरी टीम जो है 200 के में, अ, लेके आए हैं और ये कारवां चलता रहेगा एंड आगे भी करेंगे। Thanks for your support guys. And linking regular batch 2.0 आपका चल रहा है, जिसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। मैं Anoop Upadhyay आपको वहां मिलूंगा। Judiciary के मेंस बैच भी चल रहे हैं, बिहार के, बिहार का सिमुलेटर मॉक टेस्ट चल रहा है, प्राइजेस सून, अ, हाइक होने वाले हैं। जीएस महापैक भी आप ले सकते हैं, offer price is seven triple nine and these are the judiciary Himachal Pradesh के लिए है। Why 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 Unacademy subscription, you can, uh, see that. अच्छा, आपके अचीवमेंट्स हैं दोस्तों। स्पेशल क्लास रोज मैं आपका एक बजकर तीस पी एम पर लेता हूं, जो आपके लिए टोटली फ्री होती है। इसमें आपको interactive live class, polls, raise hand, never miss class, lecture notes, any time anywhere facilities provided. Yes, सर प्लीज मेरे मैसेज सीन कर लीजिएगा। जी बिल्कुल करेंगे शिखा रस्तोगी, why not. Hmm, thank you Prabhati. आपको अगला जो कुछ आप बोल रहे हैं, I am giving second semester exam in 1 month and I have H A M A, it was very clear, thanks for the. Okay okay, आप सभी के लिए तो आता हूँ। एल एल एम एंट्रेंस के लिए भी वीडियो लेकर आइए। अभी कौन सा मंथ चल रहा है भैया, मई जून जुलाई। ओके ओके ओके, चलिए बिहार का एग्जाम हो जाए फिर उसके लिए भी सोचते हैं। ओके, प्लस के Subscription 6 12 18 24 मंथ्स के कोर्सेज है। आइकॉनिक में 6 12 24 मंथ्स के कोर्सेज, linking कोड यूज कर सकते हैं। प्लस में live class, weekly test, unlimited access, structure courses. Iconic personal guidance, study plan, test analysis, experts की गाइडलाइन भी प्रोवाइड की जाती है। कोई भी अगर कंटेंट इनअप्रोप्रिएट लगता है तो आप उसको बग्स बाउंटी के माध्यम से रिपोर्ट कर सकते हैं। चलिए, thank you so much. I hope मैं आप सभी की उम्मीदों पर खरा उतरा हूं। क्या कह रहे हैं प्रेम जी? खुदा करे किसी को मोहब्बत में जुदाई ना मिले, कभी भी किसी को इश्क में बेवफाई ना मिले। और जो <laughs> चलिए आप लोग पढ़ लीजिएगा कमेंट्स। <laughs> चलिए आगे, आगे की बात करते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा था आपका। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, अगले लेक्चर के लिए स्टार्ट रहिएगा और ऐसी ऐसी शायरियां मत लिखा करिए। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को मेरी तरफ से। मैं Anoop Upadhyay आप सभी से विदा लेता हूं। जय हिंद एंड जय Bharat. Thank you, thank you, bye bye, take care, have a nice day.